लोगसभा चुनाव नजदीक हैं ऐसे में लोगसभा की 25 सीट वाले राजस्थान में भी अब चुनावी चौसर बिच चुकी है राजस्थान के लिए अब तक बीजेपी 15 उम्मीदवारों के नामों का एलान कर चुकी है तो वहीं कॉंग्रेस ने भी 10 सीटों के लिए अपने उम्मीदवार घोशित कर दिया दोनों राजनैतिक दलों की ओर से आई लिस्ट के बाद अब 25 में से 8 सीटों पर मुकाबला आमने सामने का तै हो चुका है इस बार भारती जंता पार्टी ने 7 सीटों पर नए चेहरों को मुका दिया है और अब कॉंग्रेस ने सिर्फ 10 सीटों पर अपने नामों का एलान किया है और सभी उम्मीदवार नए है यानि कि इस बार कॉंग्रेस ने नए चेहरों पर अपना दाव खेला है कॉंग्रेस के सूची में शामिल राहूल कस्वा और पुर्वसीम अशोग गहलोत के बेटे वेभव गहलोत ही है जो पिछला चुनाव लड़े चुरू से सांसद राहूल कस्वा पिछली बार भाज़पा के टिकेट पर जीते थे और चुनाव से ठीक पहले कॉंग्रेस में शामिल हुए लेकिन कस्वा पर भरोसा जताय गया भले ही राहूल कस्वा भी सांसद हैं लेकिन कॉंग्रेस के लिए तो वो भी एक नया चहरा ही है अगर बात करें अशोग गहलोत के बेटे वेभव गहलोत की तो उन्हें भी टिकेट मिला है लेकिन उनकी सीट इस बार बदल दी गई है इस बार कॉंग्रेस ने लोग सभा में तीन विधायकों को भी टिकेट दिया है विधान सभा चुनाव में जीते हुए ये तीन विधायक हैं जो हाल ही मेहीने पहले ही चुनाव जीते थे कॉंग्रेस के लिस्ट में वो तीन विधायक हैं मुंडावर विधान सभा से विधायक लईत यादव जुनहें अलवर से मैदान में उतारा गया है उन्यारा विधायक हरीश चुंद्र मीना टोक सवाई माधोपुर सीट से चुनाव लड़ेंगे और जुनजुनू विधायक ब्रजेंद्र ओला जुनजुनू से प्रत्याशी बन गए है अलवर से परंपरागत तोर पर लड़ते आ रहे कॉंग्रेस के राष्ट्र महा सचिव भवर जुतेंद्र सिंग इस बार जुनाव नहीं लड़ रहे हैं यहां दो यादवों में मुकाबला हो रहा है कॉंग्रेस से विधायक ललित यादव और भारती जन्ता पार्टी से केंद्रिय मंत्री भूपेंद्र यादव आमने सामने है और यह दोनों ही नए प्रत्याशी है टोक सवाई मादोपुड से कॉंग्रेस ने भाई की जगा भाई को टिकेट दिया है पुर्व केंद्रिय मंत्री नमो नारन मीना की जगे उनके भाई विधायक हरीश मीना इस बार प्रत्याशी है हरीश पहले भारती जन्ता पार्टी के प्रत्याशी थे 2014 में 200 सीट से उन्होंने अपने ही भाई नमो नारन को हराया था और वो सांसत बने थे अब तक कॉंग्रेस ने जिन सीटों पर नामों का एलान किया है वो सभी नए चेहरे हैं देखना ये होगा कि आगामी लोकसभाद 2024 में कॉंग्रेस का एदाव सीधा पड़ता है या उल्टा